Hello Friends, आज हम लेके आए हैं gujiya. Holi आ रही है, Holi पर gujiya ज़रूर बनती है। तो चलिए फ्रेंड्स, हमारा वीडियो आपको पसंद आए एक लाइक ज़रूर करना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो ये देखिए, ये हमने ले लिया है मैदा, 250 ग्राम मैदा। कप से नापोगे टू एंड हाफ कप मैदा है। इसमें हम डालेंगे 4 टेबल स्पून घी, देसी घी लिया है मैंने। यहाँ आप डालडा भी ले सकते हो, लेकिन ऑयल नहीं लेना है। ये तो ऑयल से भी बना सकते हो, लेकिन ऑयल से वो क्रिस्पी नहीं बनेंगी, खस्ता नहीं बनेंगी। जो आपको चाहिए मार्केट वाला जो टेस्ट चाहिए वो इस टाइप से नहीं बनेंगी। तो इसलिए अब अगर आपको मार्केट जैसी खस्ता बनानी है तो आपको इसमें घी ही डालना है, घी या फिर मतलब डालडा। तो अब हम इस मोयन को अच्छे से मिला लेंगे। तो ये देखिए, मैंने 250 ग्राम मैदा लिया था और इसमें 4 टेबल स्पून जो हमने मोयन डाला एकदम परफेक्ट है। अगर आपको थोड़ा बहुत कम लगे, क्योंकि जो आप मेजर के लिए कुछ ले रहे हो बर्तन तो उससे थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, तो आप थोड़ा और बढ़ा दीजिएगा। तो ये देखिए, अब मैं इसका आटा लगा लूँगी। आटा हमें इसका सख्त लगाना है, जैसे पूड़ी का लगाते हैं ना, इस तरह से लगाना है, क्योंकि हम सख्त लगाएंगे ना तभी हमारी ये क्रिस्पी और खस्ता बनेंगी। तो ये देखिए, ये मैंने आटा पहले इकट्ठा कर लिया है। अब मैं इसको मसल मसल कर 3 से 4 मिनट चिकना कर लूँगी थोड़ा। बहुत ही इजी रेसिपी है, आराम से बना सकते हो इसे घर में। हाँ, थोड़ा टाइम ज़रूर लगेगा फ्रेंड्स, लेकिन एकदम बहुत ही अच्छी हमारी ये gujiya बनकर तैयार होगी, बिल्कुल मार्केट जैसी तैयार होगी आपकी बनकर। इस तरह से आप बनाओगे तो। तो ये देखिए, इस तरह से आप 3 से 4 मिनट अच्छे से इसको मसल लीजिएगा। अब ये मैंने मसल लिया है और अब मैं इसको ढककर हाफ आवर के लिए छोड़ दूंगी। जब तक ये आटा सेट हो रहा है तब तक हम स्टफिंग की तैयारी कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने ले ली है कढ़ाई और इसमें मैं डालूंगी 1 टेबल स्पून घी और ये मैंने ले लिए हाफ कप ड्राई फ्रूट्स। इसमें मैंने लिया है काजू, बादाम, किशमिश और भी जो आपको ड्राई फ्रूट्स पसंद हो वो इसमें ऐड कर सकते हो। अब हमें इनको हल्का सा भून लेना है, ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हल्का ही भूनना है हमें, 1 से 2 मिनट ही भूनना है। अब हम इसमें डालेंगे कोकोनट पाउडर, जो मैंने ये घर ही कोकोनट को छोटा-छोटा कट करके मिक्सिंग जार में पीस लिया था। आप चाहो तो मार्केट से भी ले सकते हो, मार्केट वाला भी डाल सकते हो। बस कुछ सेकंड के लिए इसको रोस्ट करेंगे और फिर इसको हम निकाल लेंगे। ज़्यादा नहीं भूनना है, हम भून किस लिए रहे हैं, जिसमें इसमें कोई सीलन वगैरह हो तो वो हट जाए, मॉइस्चर हट जाए और हमारी जो gujiya है वो लॉन्ग टाइम तक चल पाए। अब हम इसी कढ़ाई में मावा डाल देंगे। ये मैंने वन, वन फिफ्टी ग्राम मावा लिया है, घर पर ही बनाया था। आप चाहो मार्केट का भी ले सकते हो।
इसका भी हमें मॉइस्चर हटाना है, धीमी आंच पर भूनना है इसको थोड़ी देर, एक से दो मिनट। क्योंकि इन सारी चीज़ों को आप अच्छे से भून लोगे ना तो आपकी जो gujiya है वो लॉन्ग टाइम चलेगी। आठ से दस दिन तक आप आराम से खा सकते हो, रूम टेम्परेचर पर ही रख के। तो ये देखिए, ये हमारा मावा है, ये भी भुन चुका है। अब हम इसको भी निकाल लेंगे। अब ये जब तक सारी चीज़ें ठंडी हो रही हैं तब तक हम चाशनी बना लेते हैं। ये मैंने एक कटोरी चाशनी ली है, वेट से नापोगे 250 ग्राम ही हमने चीनी ली है। जितना हमने मैदा लिया है उतनी ही हमको चीनी लेनी है और एक कटोरी चीनी थी तो एक कटोरी मैंने इसमें पानी डाल दिया है। अगर आप कोई कप वगैरह से ले रहे हो तो उसके अकॉर्डिंग आप इसमें मेजर कर सकते हो। अब हमें इसको ज़्यादा नहीं पकाना है, ना ही हमें इसका कोई तार वार लेना है, हमें बस हल्की चिपचिपी चाहिए। तो ये देखिए, ये हल्की चिपचिपी चाशनी बन चुकी है। इसमें आपको क्या करना है, अगर आपको वैसे समझ में नहीं आए ना तो आपको ये जब ये चीनी घुल जाए उसके बाद दो मिनट पकाना है और आपकी ये चाशनी बनकर तैयार हो जाएगी। ये देखिए, क्योंकि आपको ज़्यादा नहीं पकाना है, बस चिपचिपी जैसे गुलाब जामुन की होती है ना, इस तरह की कंसिस्टेंसी हमको इसकी चाहिए। तो ये हमारी चाशनी बन चुकी है। अब मैं इसमें डाल दूँगी इलायची powder half teaspoon. Flame off कर देंगे अब हम इसकी। और इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा फूड कलर। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप चाहो तो डाल सकते हो, नहीं तो स्किप भी कर सकते हो। इसकी जगह पर आप सेफ्रॉन के धागे भी डाल सकते हो। अब हम, हमने ये मावा ले लिया है, ठंडा हो चुका है। इसमें मैंने हाफ टी स्पून इलायची पाउडर डाल दिया और जो ड्राई फ्रूट्स थे वो भी डाल दिए। अब हम इनको अच्छे से मिला लेंगे। ये एकदम ठंडे हो जाने चाहिए तभी आपको मिलाना है। गर्म में मिलाओगे तो जब इसमें आप बूरा या चीनी डालोगे ना तो ये फिर ज़्यादा गीला हो जाएगा, पानी छोड़ देगा, तो इसलिए हमें इसको बिल्कुल ठंडा हो जाए तभी मिलाना है। ये मैंने चीनी डाली है, ये चीनी मैंने पीस ली थी और जब मैं इसमें डाल रही हूँ, हाफ कप मैंने चीनी ली है। हाफ कप हमारा ड्राई फ्रूट्स थे तो हाफ कप ही आपको चीनी ले ली, ले लेनी है, क्योंकि 150 ग्राम के आसपास ही आपका बूरा बैठेगा, 150 ग्राम ही आपका मावा है। इन सबको हम अच्छे से मिला लेंगे। अब ये देखिए, ये हमारी स्टफिंग बनके तैयार हो चुकी है। अब हम एक बार आटे को देख लेते हैं। अब इसको हम एक से दो मिनट और मसलेंगे, जिससे कि इसमें सॉफ्टनेस आ जाए, थोड़ा चिकना हो जाए, क्रैक्स ना रहें। तो इसलिए हमको इसे एक से दो मिनट और मसलना है। ये देखिए हमारा आटा है वो gujiya बनाने के लिए एकदम रेडी है। अब हम इसके लोइयाँ तोड़ लेंगे।
छोटी छोटी तोड़नी है, ज़्यादा बड़ी नहीं तोड़नी है। आपको मैं दो तरह से बताऊंगी, आप चाहो तो जो सांचा आता है उससे भी बना सकते हो और हाथ से भी बना सकते हो। हाथ से भी एकदम बहुत ही बढ़िया बनेगी, सांचे से भी अच्छी बनेगी आपकी, क्योंकि मैं तो ज़्यादातर हाथ से ही बनाना पसंद करती हूँ, लेकिन आपको दोनों तरह से मैं दिखा दूँगी। तो ये देखिए सारे जो लोइयाँ हैं हमने बनाकर तैयार कर ली हैं। अब हम एक चकला ले लेंगे और इस पर हम एक लोई रखेंगे और इसको हम बेल लेंगे। हल्की मोटी बेलनी है, ज़्यादा पतली नहीं बेलनी है हमें इसको। तो ये देखिए मैं आपको बेल कर दिखा दूंगी। ये देखिए इतनी मोटी होनी चाहिए, दिख रही है आपको? मैं नज़दीक से दिखा रही हूँ। अब मैं आपको पहले सांचे में रख के बना के दिखा देती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से आपको सांचे में रख लेना है, पहले ऑयल या घी लगा लेना है सांचे में और उसके बाद इस तरह से इसको एडजस्ट कर देना है इसमें। अब हम स्टफिंग लेंगे और ये हम स्टफिंग इतनी डालेंगे कि इसमें ज़्यादा भी ना रहे और बिल्कुल कम भी ना रहे, ओवर भी नहीं हो जिससे कि ये बंद ही ना हो पाए। अब इसको हम ज़ोर से दबा देंगे और जो साइड में जो एक्स्ट्रा बच रहा है ना इसको हम हाथ से हटा देंगे। तो ये देखिए ये हमारी gujiya बन गई है। अब मैं आपको हाथ से भी दिखाऊंगी। हाथ से बनाओगे ना वो gujiya और भी देखने में भी सुंदर लगेगी और इजी भी है। तो ये देखिए हमने ये इसकी रोटी बना ली थी और अब हम इस पर पानी लगा लेंगे इस तरह से। पानी लगाने के बाद अब हम इसमें स्टफिंग भरेंगे। स्टफिंग का ज़रूर फ्रेंड्स ध्यान रहें, कहीं रखें, कहीं आप ओवर ना कर दें तो बंद होने में आपको दिक्कत होगी और फिर उसके बाद खुल भी सकती है उसमें। अब हम क्या करेंगे, एक किनारा उठाएंगे और दूसरे किनारे से इसको चिपका देंगे इस तरह से। ये देखिए अब हम हाथ को दबाते हुए अच्छे से प्रेस करना है। अगर आपने हल्के से प्रेस किया ना तो फिर ये खुल जाएगी, इसलिए अच्छे से दबा दबा कर हमें इसको चिपकाना है जॉइंट। तो ये देखिए इस तरह से हमने इसको, अब जो इसके किनारे हैं इसको हमको इसे पतला करते हुए लाना है, क्योंकि एक तो क्या है आप इस तरह से दबा दबा कर लाओगे ना तो ये अच्छे से चिपक जाएगा, और दूसरा क्या है इसके किनारे पतले हो जाएंगे तो ये अच्छे से सेफ दे पाएंगे हम इसमें। तो ये देखिए अब हम क्या करेंगे, इस तरह से एक किनारा पकड़ेंगे और फिर तो हल्का सा दबा देंगे इसको जिससे खुले नहीं, और फिर ऐसे करके देखिए एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, इस तरह से चढ़ाते हुए ले आएंगे। चूड़ी जैसी शेप बनेगी। ये देखिए कितनी बढ़िया मतलब शेप आ रही है, शेप आ रही है। तो इस तरह से आप और साइड में इस तरह से बंद कर लेंगे। बन गई ना, कितना इजी है। एक और दिखा देती हूँ जिससे कि आपको आसानी रहे बनाने में।
ये देखिए स्टफिंग भर ली हमने, पानी लगा लेना है पहले और फिर स्टफिंग भर लेनी है। इस तरह से दबा के इसको प्रेस करना है हल्का सा और फिर पहले हमको थोड़ी सी दूरी से, थोड़ी सी दूरी से इसको चिपकाते हुए लाना है। और लास्ट में जब ये पूरा चिपक जाए तो अब हमके, हमको इसके किनारे हैं वो किनारे अच्छे से प्रेस करते हुए लाने हैं और पतले करते हुए लाने हैं। इससे क्या है, आपका जॉइंट बिल्कुल नहीं खुलेगा। ये देखिए, अगर जॉइंट खुल जाता है ना फ्रेंड्स, बहुत ख़राब लगती हैं सारी, और भी जो gujiya है उनको भी ख़राब कर देती है वो। अब क्या करेंगे, ये लेंगे एक और इस तरह से हल्के से ऐसे दबा देंगे, फिर दूसरा उठाएंगे, फिर इसको ऐसे दबा देंगे। क्योंकि अगर आप बिगनर्स हैं ना तो थोड़ा टाइम लगेगा, धीरे धीरे करके बनाइएगा, आराम से बनेगा। और जब आप दो से तीन बना लोगे ना, फिर आपका अपने आप ही हाथ बैठ जाएगा और मेरी तरह फास्ट चलेगा आपका हाथ। तो ये देखिए कितने अच्छे से बन के आई है, बहुत ही देखने में अच्छी लग रही है ना। आपने जो आ, उससे बनाई है, सांचे से बनाई है और सा और ये हाथ से बनाई है, हाथ वाली कितनी सुंदर लग रही है, दिख रही है ना, एकदम बाजार जैसी लग रही है। तो ये हमने सारी बनाकर तैयार कर ली है। हमारा देखिए एकदम स्टफिंग भी परफेक्ट रही थी, रेसो एकदम परफेक्ट रहा था, उसमें से एक चम्मच बचा है बस। अब हम लेंगे कढ़ाई और इसमें ऑयल गरम करेंगे। ऑयल को हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है। ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, मैंने एक गोली डाली, ये तुरंत ऊपर उठ के नहीं आ रही है, अभी ये नीचे ही बैठी हुई है। बस इतना है कि हाँ ऑयल गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें ये सारी gujiya है वो डाल देंगे। फ्लेम हम अभी स्लो ही रहने देंगे क्योंकि हमें ज़्यादा गर्म ऑयल में नहीं बनानी है ये। अभी हम इसकी फ्लेम है वो स्लो ही रहने देंगे और इसमें जब ये ऊपर तैर के आ जाएंगी तब हम इसकी फ्लेम है वो थोड़ी सी बढ़ाएंगे। तो ये देखिए ऊपर आ गई ना ये उठ के पूरी सारी। तो अब हम क्या करेंगे, हल्का हल्का हल इनको चलाएंगे, ज़्यादा नहीं चलाना है क्योंकि अभी ये कच्ची है, थोड़ी सी पक जाएगी उसके बाद आप कैसे भी चला सकते हो, लेकिन अभी हमें हल्के हाथों से ही चलाना है इसको। और बीच बीच में फ्लेम है वो हल्की सी मीडियम कर देनी है और फिर से स्लो कर देनी है। अब ये देखिए एक तरफ से थोड़ी हल्की पक चुकी है ना, तो अब आप आराम से चला सकते हो इसको और चलाते हुए हमें इसको पकाना है। बीच बीच में ज़रूर फ्लेम फ्रेंड्स थोड़ी सी मीडियम टू हाई कर दीजिए, फिर स्लो कर दीजिए। कुछ सेकंड के लिए ही करनी है, ज़्यादा नहीं करनी है। तो ये देखिए इस तरह से इनको हम चलाते रहेंगे और अच्छे से पकाते रहेंगे। Holi आ रही है, Holi पर gujiya नहीं बनी है तो फिर तो Holi कैसी, तो Holi पर gujiya ज़रूर बनती हैं और बनानी भी चाहिए फ्रेंड्स। तो ये देखिए हल्का हल्का जो कलर है वो चेंज हो रहा है। अभी हमें इसको और भी पकाना है क्योंकि अभी जो हमको कलर चाहिए ना वो कलर नहीं आया है, ये अभी पकी नहीं है।
Holi पर जैसे रंग ज़रूरी होता है ना, ऐसे ये gujiya भी बहुत ज़रूरी होती हैं। तो ये देखिए हमारी gujiya है, कलर एकदम बढ़िया आ गया है ना। तो अब हम इन गुंजियाओं को निकाल लेंगे और निकाल के हम तुरंत ही हमें इनको चाशनी में डालना है। चाशनी हल्की गुनगुनी होनी चाहिए, ठंडी में बिल्कुल ना डालें, नहीं तो आपकी ये gujiya है वो चाशनी नहीं पी पाएगी। तो ये देखिए मैं गरम-गरम ही चाशनी में डाल रही हूँ। चार से पाँच मिनट हमें इनको चाशनी में ही रहने देना है और चलाते रहना है थोड़ा सा दोनों तरफ से, जिससे कि ये चाशनी अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले। अगर आप, मेरा तो एक ही बैच में बन गई थी, अगर आपको दूसरा बैच भी बनाना है तो आपको क्या करना है, पहले फ्लेम ऑफ कर देनी है, ऑयल को फिर से ठंडा कर देना है बिल्कुल, और जब ठंडा हो जाए फिर आपको ये gujiya डालनी है और फिर वही प्रोसेस से आपको ये पकानी है। ऐसा ना करें कहीं दूसरा बैच आप ग-, उसी गर्म तेल में ही डाल दीजिए, डाल दें तो आपकी gujiya है वो दूसरा बैच है वो आपका ख़राब हो सकता है। तो ये फ्रेंड्स ज़रूर ध्यान रखें कि आपको, आपने अगर पहला बैच निकाल लिया है तो दूसरे बैच के लिए थोड़ा वेट करें और ऑयल को थोड़ा ठंडा होने दें, उसके बाद ही आप दूसरा बैच तैयार करें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने पाँच मिनट हो चुके हैं, अब हम इनको निकाल लेंगे। बिल्कुल हलवाई जैसी आप घर पर ही बना सकते हो चाशनी वाली gujiya. अब मैं आपको एक ये थोड़ा सा डेकोरेट और कर देती हूँ। मैं इसे, मैं ये थोड़े से, अ, पिस्ता डाल रही हूँ। अगर आपने Holi पर किसी को बनाकर खिला दी ना फ्रेंड्स, तो बिना तारीफ़ किए आपकी नहीं जाएगा वो। अब मैं एक आपको थोड़ा तोड़ के और दिखा देती हूँ। वैसे तो गर्म है, लेकिन ये तो जब थोड़ी ठंडी हो जाएगी ना तो वो अलग ही दिखेगी आपको, लेकिन थोड़ी गर्म है फिर भी मैं आपको एक तोड़कर दिखा देती हूँ कि अंदर तक चाशनी देखिए कैसे चली गई है। तो ये देखिए दिख रही है ना अंदर चाशनी। अब ये धीरे धीरे क्या है, अंदर से भी सॉफ्ट होगी और बाहर से भी सॉफ्ट और खस्ता होगी। तो ये देखिए हमारी कितनी बढ़िया ये gujiya बनकर तैयार हुई है। अब आप घर पर ही बना सकते हो। Holi आ रही है, ज़रूर बनाएं Holi पर, सबका मुंह मीठा कराएं। बिल्कुल हलवाई स्टाइल में हमारी ये gujiya बनकर तैयार हुई है। हाँ फ्रेंड्स, समय ज़रूर थोड़ा ज़्यादा लगेगा, लेकिन टेंशन ना लें। जब आप कुछ अच्छा बना रहे हो तो टाइम भी लगने दो, अच्छा सा बनाइए, सबको खिलाइए, सबका मुंह मीठा कराइए।